जय श्री राम मित्रों। मित्रों, मैं आज आप सबको धन की देवी माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के कुछ उपाय के बारे में बताऊंगा। मित्रों, जब बात माता लक्ष्मी की कृपा की आती है तो सब कोई नियमित तो हो ही जाते हैं। माता लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे, इसके लिए आपको नियम से प्रतिदिन सुबह उठकर स्नान करके माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। मां लक्ष्मी जिस पर भी अपनी कृपा कर देती है, उन्हें कभी किसी चीज की कमी नहीं होती है। लगभग सभी लोग सुबह उठकर सबसे पहले अपने हाथों के हथेलियों को देखते हैं। ऐसा करना शुभ माना जाता है। आइए जानते हैं कि सुबह उठकर सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए और इससे हमें क्या लाभ होता है। मित्रों, शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि हाथों की हथेलियों में मां लक्ष्मी का निवास होता है। कहते हैं कि हथेलियों के ऊपरी हिस्से में मां लक्ष्मी, मध्य में मां सरस्वती, मूल में ब्रह्मदेव का वास होता है। इसलिए सुबह उठकर सबसे पहले हाथों की हथेलियों को देखना बहुत शुभ होता है। सुबह उठकर सबसे पहले हाथों की हथेलियों को देखने से शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। कहते हैं कि सुबह उठते ही हथेलियों को देखने से विद्या की देवी सरस्वती और धन की देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। साथ ही स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानियां भी दिन प्रतिदिन कम होती जाती है। और जब देवी देवताओं की कृपा हम पर रहती है तो हम बड़ी से बड़ी चुनौतियों का सामना आसानी से कर लेते हैं। सुबह अपने दोनों हाथों को देखते हुए एक यह मंत्र जरूर बोलना चाहिए। कर आगरे बसते लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, कर मूले स्थितो ब्रह्मा, परभाते कर दर्शनम। अब दोनों हथेलियों को अपने चेहरे पर फेर ले। हथेलियों में ब्रह्म तीर्थ, ऋषि तीर्थ, देव तीर्थ, प्रजापति, पितृतीर्थ और अग्नि तीर्थ भी होते हैं। प्रतिदिन सुबह उठकर अपने हथेलियों को देखकर इस मंत्र का जप करने से व्यक्ति धीरे धीरे परेशानियों को शांति से हैंडल कर लेता है। और जब आपके पास एकाग्रता आ जाती है तो आप शांत हो ही जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि जिसकी ग्रह दशा अच्छी नहीं चल रही है तो उसे शुभ बनाने के लिए नींद खुलते ही सबसे पहले हथेलियों को देखना चाहिए। हथेली के दर्शन के बाद घर के बड़े बुजुर्गों को प्रणाम करना चाहिए। ऐसे करने के संस्कार हमें अपने बड़ों से ही मिलते हैं। मित्रों, मनुष्य की कामना रहती है कि उनके ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहे, लेकिन कहा जाता है कि मां लक्ष्मी चंचला है, एक स्थान पर ठहरना उनका स्वभाव नहीं है। हालांकि यदि आप हमेशा मां लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो ज्योतिष के कुछ उपाय करने चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन्हें यदि आप प्रतिदिन सुबह जल्दी उठकर करते हैं तो आपके ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है, जिससे आपके घर में सुख शांति और समृद्धि आती है। प्रातः काल में मां लक्ष्मी का पूजन और उपाय करने से उनकी कृपा प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि वह कौन सा उपाय है जिसे करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। मित्रों, यदि आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह हो रहा हो तो घर में कलह के साथ धन हानि भी होने लगती है। नकारात्मक ऊर्जा आपकी आर्थिक स्थिति पर बुरा प्रभाव डालती है। इसके लिए आप प्रातः जल्दी उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें और तांबे के लोटे में जल लेकर उसमें तुलसी की पत्तियां डालकर कुछ देर रख दें। अब इस पानी को घर के सभी कोनों में और मुख्य द्वार पर छिड़के। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा करने से आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और मान्यता है कि मां लक्ष्मी का आगमन होता है। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधों को बेहद पूजनीय और पवित्र माना गया है। साथ ही इसे विष्णु प्रिया भी कहा जाता है। ऐसे में अपने घर में तुलसी का पौधा अवश्य रखना चाहिए और प्रतिदिन सुबह स्नान के बाद तुलसी के पौधे में जल चढ़ाना चाहिए। तुलसी में जल चढ़ाते समय विष्णु जी के इस मंत्रों का उच्चारण जरूर करना चाहिए। वह मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का जप करना चाहिए। इससे आपके घर की दरिद्रता दूर होती है, आपके ऊपर विष्णु भगवान लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है, जिससे आपके घर में समृद्धि का वास होता है। प्रतिदिन सुबह उठकर अपने घर की साफ सफाई करने के बाद, स्नान करने के बाद शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार ऐसा करने से घर में देवी देवताओं का वास होता है और लक्ष्मी माता की कृपा बनी रहती है। प्रतिदिन जल्दी उठकर स्नान आदि करके सूर्य को अर्घ अवश्य देना चाहिए। इसके लिए एक तांबे के लोटे में जल और लाल सिंदूर डालकर सूर्य को अर्घ दें। माना जाता है कि ऐसा करने से व्यक्ति की सभी कार्य बनने लगते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि यह कार्य सुबह जल्दी उठकर कर लेना चाहिए। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर आपको यह जानकारी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना और हाँ, बेल आइकन को जरूर दबा लेना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप उसका लाभ प्राप्त कर सके। धन्यवाद।